जस्टिस संजीव खन्ना की अगुवाई वाली Supreme Court की बेंच Arvind Kejriwal की याचिका पर अपना फैसला सुनाएगी। Supreme Court ने इस केस की 17 मई को सुनवाई की थी और फैसला सुरक्षित रख लिया था। साथ ही ये भी कहा था कि kejriwal जमानत के लिए ट्रायल कोर्ट जा सकते हैं। kejriwal ने अपनी गिरफ्तारी और उसके बाद ed की हिरासत में भेजे जाने को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट में याचिका लगाई थी। 9 अप्रैल को दिल्ली हाई कोर्ट ने kejriwal की गिरफ्तारी को सही करार दिया था। इस फैसले के खिलाफ kejriwal Supreme Court पहुंचे। इसके बाद Supreme Court ने 15 अप्रैल को kejriwal की याचिका पर ed से जवाब मांगा था। हाईकोर्ट ने kejriwal की गिरफ्तारी को सही बताते हुए कहा था कि इसमें कुछ भी अवैध नहीं था, क्योंकि kejriwal कई समन भेजे जाने के बाद भी पूछताछ के लिए ed ऑफिस नहीं आए। इसके बाद ed के पास उन्हें गिरफ्तार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा। इस बीच 3 दिन पहले ed ने दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में सातवीं सप्लीमेंट्री चार्जशीट पेश की, जिसमें सीएम Arvind Kejriwal को केस का मुख्य आरोपी बताया गया है।
इस पूरे घटना में arvind kejriwal ही किंग पिन यानी इस पूरे घोटाले के सरगना arvind kejriwal लगते हैं और अब तो आरोपित हो चुके हैं। अब जो चार्जशीट दाखिल की गई है उसमें वो 37 नंबर के आरोपी हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि कोर्ट के माननीय न्यायाधीश ने ये सब कुछ देखने के बाद उन्होंने कहा है कि इनके खिलाफ पर्याप्त सबूत आ गए हैं जिसके आधार पे अपराधी के खिलाफ यानी arvind kejriwal के खिलाफ आगे की कार्रवाई होनी चाहिए।